हम लोग compound interest के questions देख रहे थे, इसी में आईए देखते आगे question को देखते हैं, यह question जो है SSC CHSL का पुछा हुआ question है, इसी साल अप्रेल में जो exam हुए थे, यह 12 अप्रेल 1st shift का exam का पुछा हुआ question है, देखते हैं इसको, तो यहाँ पर क्या है कि पहले अनामिका जो है, वो 15,000 का लोन लेती है, यह compound interest पर लेती है, 3 years के लिए, और compound interest कितना पे करती है, 4965, तो सुमन जो है, और दूसरा कोई व्यक्ति है सुमन, वो 10,000 का लोन लेता है, लिकिन वो simple interest पर लेता है, तो तीन साल बाद और rate भी same है, यानि जो भी rate है, वो ही rate क्या है, उसी rate पे, तीन साल बाद वो कितना simple interest पे कर देगा, तो इसमें क्या है कि हम पहले compound interest जो दिया हुआ है, इससे क्या करें, हम rate find out कर ले, तो rate हमें find out करना है, तो आप देखो, तो यह amount है हमारा, जो principal है, वो है 15,000, और आप जानते हो, कि हम कैसे निकालते हैं, और compound interest दिया हुआ है 4965, तो हम लिख सकते हैं कि 15,000 का, अग interest का rate जो है, वो CI का rate जो है, वो 3 साल का R है, ठीक है, क्योंकि 3 years के लिए दिया गया है, तो क्या लिखेंगे, 15,000 का R upon 100%, यह कितना के बराबर हो जाएगा, compound interest 4965 के बराबर होगा, तो इससे हमारी R की value आईगी, R की value क्या जाएगी, यह 20,000 से 20,000 गया, 4965 upon 150, जब हम solve करेंग तो अब आप इस पर ध्यान देना, ध्यान से समझना आप, यह rate क्या होगा, यह जो है, वो CI rate होगा for 3 years, यह single year का नहीं होगा, यह 3 year का compound interest होगा, ठीक है, तो compound interest है, यह 3 year का 33.1%, तो 1 year का क्या रहा होगा, तो देखो हमने आप से एक चीज़ बताया था, कि 10% जो होता है, 10% का, आप 2 year का अगर आप निकालते हो, CI rate, तो क्या होता है, 10 plus 10, plus 10 into 10 upon 100, क्या होता है, X plus Y, पहले साल का अगर मान लो, यह compound interest 10% है, और second year का भी 10% है, तो successive increase के formula से, क्या आएगा, 10 plus 10, plus 10 into 10 upon 100, यानि 21%, अब इस 21% और next, third year में भी एक 10% हो, तो क्या होगा, 21 plus 10, plus 21 into 10 upon 100, यानि क्या होगा, 31 plus 2.1, यानि ये कितना आजाएगा, 33.1, यानि इसका original rate क्या रहा होगा, 10% रहा होगा, single year का, ठीक है, ये हमें कैसे पता चला, तो ये तो simple सी चीज है, 10 plus 10, plus 10, अगर आप 3 बार करने, तो 30% इसके आज़ पास यही है, तो आगे हम 10% का निकाल करके देख लें, ठीक है, तो ये sure है कि आपका 33.1% क्या है, इसको याद भी रख सकते हैं, ये 10% का rate लगभग लोगों को याद रखते हैं, compound interest में, 3 years का, 4 years का, ये आगे काम आता है, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, rate of interest क्या हो गया, 10% हो गया, initial rate of interest, तो initial rate of interest 10% हो गया, तो जो suman, suman जो loan लेगा, 10,000 का, वो इसी rate पर लेगा, कितने साल के लिए ले रहा है, 3 years के लिए, तो उसको कितना simple interest पे करना होगा, तो P, principle, into R, into T, upon 100, कितना आ जाएगा, 3,000 रूपीज, आंसर आ जाएगा, उमीद है, आपको ये question समझ में आया होगा, हम अगले question के लिए चलते हैं, देखें, next question भी कुछ इसी परकार का है, ध्यान से समझिएगा, इस question को, कहता है, the simple interest on a certain sum for 3 years at 12% per annum is 6,750, what is the compound interest on same sum for 2 years at 20% per annum, if interest is compounded half yearly, तो देखो यहाँ पर क्या है कि 3 year पे और 12% per annum के rate से simple interest हो रहा है, 6,750, तो principle निकालने, तो principle क्या जाएगा, 6,750, SI is equal to क्या होता है, P into R into T upon 100, यानि SI 6,750 is equal to principle multiplied by R क्या है, 12% into T क्या है, 3 year upon 100, इससे principle आ गया हमारा 18,750, ठीक है, अब इसको क्या है कि compound interest पे दिया जा रहा है, 20% per annum के rate से 2 year के लिए, लेकिन जो compound interest है, वो क्या है, half yearly compounded होता है, यानि 6 महीने बाद, जो है, क्या है, interest जो है, वो revise होता है, ठीक है, तो यानि compound होता है, 6 महीने पे, तो यानि इसका मतलब है कि इसके कितने half years बनेंगे, 4 half years बनेंगे, पहला क्या बनेगा तो आप देखो rate है 20% तो half yearly rate है तो आप जानते हो क्या करते हैं हम 2 से divide कर देते हैं यानि 10% हो गया rate अब यह कितने half के लिए होगा 4 half के लिए होगा तब तो पहले 6 महीने का 10% फिर next 6 महीने का 10% 1 year हो गया फिर next 6 महीने का 10% यह 1 and half year हो गया फिर next 6 महीने का 10% यानि टोटल 2 year के यह हो गया तो 4 half हो गये ठीक है 4 half में क्या है कर 10% 10% 10% 10% और 10% और आप से हमने discuss किया था 10% का जो CI का rate जो होता है 3 साल का कितना होता है 33.1% तो अगले साल के लिए क्या हो जाएगा तो अगले साल का क्या होगा फिर अगले उसके लिए अगर हम calculate करें 4th year के लिए तो क्या होता है 33.1 plus 10 plus 33.1 into 10 upon 100 यह कितना आ जाएगा 46.41% तो इस value को आप हमेशा याद रख लेंगे कि CI rate for 10% for 4 years होता है 46.41% अब यह 4 years की जगह 4 half years भी हो सकते हैं तो भी rate तो यही रहेगा ठीक है 46.41% तो अब क्या है इससे हम value निकाल लें ठीक है compound interest कितना बनेगा तो principle है 18750 इसका क्या है 46.41% यानि 46.41 upon 100 वैलू कितनी आ रही है 8701.87 यानि 8702 देखिए यहाँ पर अब solve करते समय हम distance हम नहीं लगा सकते हैं क्यों नहीं लगा सकते हैं अगर digital sum लगाएंगे तो यहाँ पर क्या है rounded off to nearest यानि कि यहाँ पर क्या है decimal के बाद भी value है इसलिए यह rounded off है तो यहाँ पर हम digital sum apply नहीं कर सकते हैं तो यहाँ पर question को हमें solve करना ही पड़ेगा calculation इतनी करने ही परेगे कौन सा option correct है भी option is correct देखिए एक चीज का आप ध्यान रखें कि rates क्या है rate calculate करना CI का rate 2 year, 3 year, 4 year यह क्या है यह successive increase के formula से calculate होता है ठीक है अगर 10% पहले साल का है दूसरे साल का भी 10% है तो कैसे calculate करते है x plus y plus x into y upon 100 इस तरह से calculate करते है अब वह जो आया उसको और plus next के लिए next year भी 10% अगर रहता है तो फिर उसको उसमें apply कर दे तो यह 3 साल का आ जाएगा फिर जो value उसको ले करके फिर next year का क्या करें 10% ले करके apply कर दें successive increase का तो 4 years का आ जाएगा तो इस प्रकार से हम आगे बढ़ते जाते हैं successive increase increment method का use करके ठीक है इससे क्या है CI का rate निकालना असान होता है और एक चीज आप इसमें और विध्यान रखेंगे कि जैसे 20% per annum है और क्या है half yearly compounded हो जाए तो यह rate क्या हो जाएगा half yearly हो रहा है तो divided by 2 अगर quarterly हो जाता तो rate का 25 क्या करते 4 से divide करते तो वो हो जाता हमारा rate of interest ठीक है तो इस प्रकार से हम questions को निकालते हैं उमिद है आप लोगों को यह चीज समझ में आई होगी और अगर यह समझ में ना आए तो आप हमारे compound interest के सुरुवात के videos देखिए आप उसमें हमने आपको बहुत अच्छे से explain किया है यह चीज आपको बिलकुल अच्छे से सम अच्छे में आई होगी है आप हमारे चैनल लागों मैस को सब्सक्राइब करें थाइंक्यू वेरी मच्छ